तीन चार दिन चेहरे पे कुछ मत लगाओ, तीन चार दिन में ही चेहरा ऐसा मैला कुचैला सा हो जाता है ना, लगता है कि हमारा जो चेहरा है वो बॉडी के अलग ही अलग ही पार्ट है, बॉडी से जॉइंट ही नहीं है। और गर्मी में, इस सड़ी गर्मी में वो जो चिपचिपापन, वो जो पसीने, वो जो चेहरे का डार्क हो जाना, क्या होता है, इतना जो कपड़े पहने होते हैं वो तो हमारी स्किन कवर हो जाती है, हमारा फेस, गर्दन और इतने इतने हाथ बिल्कुल ही कलर अलग हो जाता है गर्मियों में। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रखा है, एक टैनिंग जैसा हो गया है, कालापन पड़ गया है, आपकी स्किन अजीब ही रूखी सूखी बेजान सी हो गई है, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा गेहूं के आटे का फेशियल लेके आई हूँ जिसको आप अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे। जो आप पार्लर जाके दो तीन हज़ार का फेशियल कराते हैं, गारंटी के साथ बोल रही हूँ, उससे कहीं ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। इतना पावरफुल ये ट्रीटमेंट है। और ये ट्रीट ये जो फेशियल है ये मुझे पास ऑन हुआ है मेरे बुआ से, मम्मी से। जब मैं छोटी सी बच्ची थी तो वो लोग ये फेशियल करते थे, मैं उनको देखती थी और थोड़ी बड़ी हो गई तो मैं भी उनके साथ में थोड़ा थोड़ा लगाती थी। एक बार में बहुत अच्छे इसके रिजल्ट मिलते हैं, बहुत अच्छे से स्किन को निखारता है। आपके फेस पे अगर काले दाग धब्बे, टैनिंग बने हैं, झाइयाँ जैसे, वो भी ये रिमूव करता है और साथ ख़त्म करता है उनको भी, और साथ साथ आपके चेहरे की स्किन पे बहुत बढ़िया ग्लो लेके आता है। जो आपके चेहरे की स्किन रूखी सूखी बेजान सी हो जाती है ना, उसको ख़त्म करके निकाल के नीचे से निखरी हुई ग्लास स्किन लेके आता है, बिल्कुल चेहरे को ब्राइट करके गोरा चिट्ठा बना देता है। बहुत अच्छे इसके रिजल्ट है और गारंटी के साथ बोल रही हूँ, जो भी इस फेस पैक को बनाने में लगने वाला है, सारी चीज़ें हमको हमारे रसोई घर में फ्री में बिना एक भी पैसा खर्च किए मिल जाएगी, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे हमें फेशियल बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, प्रोसेस, पूरा प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगी, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या करना है, हमको ये हम कर रहे हैं गेहूं के आटे का फेशियल, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपको अपने फेस को क्लीन कर लेना है एज अ क्लिनजर। सबसे फर्स्ट तो ये होगा आपने फेस वॉश कर लेना है, सबसे उसके बाद हम करेंगे क्लिनजिंग, ठीक है। और क्लिनजिंग हम करेंगे गर्मियों में, जो कि बहुत अच्छा हमारे चेहरे के लिए होता है, हम करेंगे दही के साथ, ठीक है। और मुझे काफ़ी एक दो कमेंट आई, दीदी आपने फिर से इतने छोटे बाल कटा लिए। नहीं, ये आगे के ही कटाए हैं, पीछे के अभी भी फुल साइज के ही हैं। आपने मुझे पिछली बार काफ़ी बोला आप पे छोटे बाल सूट नहीं करते, तो मैं इस बार बिल्कुल नहीं कराने वाली छोटे, ठीक है। आपकी बात मैं सारी मानती हूँ और आप भी मेरी बात माना करो, मेरी वीडियो लाइक किया करो। आप जब लाइक करते हैं ना, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, मुझे ऐसे लगता है कि हाँ मैं कुछ बना रही हूँ, आप पसंद करो। जैसे फेसबुक पे होता है, आपके फ्रेंड्स होते हैं, वो फोटोज़ डालते हैं, आप लाइक करते हैं, मैं भी तो आपके फ्रेंड हूँ, बल्कि फैमिली, आप मेरी यूट्यूब फैमिली हो, मेरी फैमिली के जैसे हो आप। बिल्कुल डेली हम आप मिलते हैं, वीडियोस के थ्रू मिलते हैं, कमेंट के थ्रू बातें करते हैं। तो लाइक ज़रूर कर देना है वीडियो को आगे बढ़ने से पहले और ये सबको ट्राई करना है, चाहे लड़के हैं चाहे लड़की हैं, किसी भी उम्र के हैं, अप्लाई ज़रूर करें, ठीक है। हमको सबसे पहले क्लिनजिंग करनी है दही से, बहुत स्ट्रॉन्ग इंग्रेडिएंट होता है और आपके फेस पे जो क्या होता है, आपके सारे रूखेपन को स्किन के ख़त्म करता है, कालेपन को ख़त्म करता है, स्किन पे जो चिपचिपापन होता है उसको ख़त्म करेगा, आपकी स्किन को टाइट भी बनाता है, लूज स्किन को अच्छे से जो लो स्किन हो जाती है उसकी झुर्रियाँ ख़त्म करके स्किन टाइट होती है और साथ में आपके जो काले दाग धब्बे हैं, टैनिंग है, झाइयाँ, उनको ख़त्म करता है। दही में विटामिन सी होता है और बहुत आपके फेस के लिए अच्छा होता है। बहुत बोल लिया मैंने। आपने क्या करना है, सिर्फ आपको दही लेना है पहले स्टेप में, इसके दो तीन स्टेप होंगे, सेम सेम फॉलो करना और आज ही अपना चेहरा चमका लेना। तो पहले स्टेप में हमने ये दही इस्तेमाल किया, लगाया पहले पूरे फेस पे। आपको अपने दोनों हाथों से नीचे से ऊपर की तरफ सर्कुलर मोशन में बढ़िया से करना है मसाज और चेहरे के सारे मैल गंदगी को निकाल लेना है और बढ़िया से आपकी स्किन को निखार लेना है। और ये मसाज आपको करना है, ये क्लिनजिंग करनी है आपको पाँच मिनट के लिए। सिर्फ दही लिया और आपके फेस पे इस तरह से मसाज कर लिया। दही आपने खट्टा वाला लेना है, मीठा वाला नहीं लेना है। घर का दही हो चाहे पैकेट का हो, दही थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए, पतला पानी वाला दही हमको नहीं लेना है, गाढ़ा दही लेना है। दही बहुत पतला है, अगर आज आपका ठीक से जमा नहीं है तो उसको छलनी में से छान लेना। जो पतला दही है वो नीचे चला जाएगा, गाढ़ा छलनी में रह जाएगा। उससे फिर आपको अपने फेस पे क्लिनजिंग करनी है। तो अच्छे से हमने इस तरह से किया क्लिनजिंग। इसके बाद से हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया शानदार फेस पैक, जो कि आपके चेहरे को एक बार में ही बिल्कुल ब्राइटन करने का दम रखता है। याद करेंगे आप मुझे इस तरह से आपका चेहरा ये फेस पैक निखार देगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हमने ये पैक बनाना है। तो ये चेहरे को निखारने वाला नुस्खा बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए होगा एक खाली कटोरी। इसके बाद से आपको दही लेना है, आपको बहुत आसानी से आपके घर में मिल ही जाएगा। एक चम्मच आपने दही डालना है, चेहरे के रंग को निखारेगा, स्किन को टाइट बनाएगा, चेहरे पे निखार लाएगा, चेहरे की स्किन को ग्लोइंग बनाता है, sun tanning को ख़त्म करता है। हमने लिया दही। दूसरी चीज़ हमको डालनी है गेहूं का आटा। ये हमने लिया गेहूं का आटा, जिसकी आप घर में रोटियां बनाते हैं। बहुत ही अच्छे फेस पैक का काम करेगा ये, आपके कालेपन को ख़त्म करेगा, झाइयों को ख़त्म करेगा, चेहरे के काले दाग धब्बों को ख़त्म करता है और आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से ब्राइटन बनाता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है। रूखी सूखी बेजान त्वचा को निकाल के आपकी अंदर से स्किन को साफ करके स्किन में निखार लाता है, ग्लो लाता है। आपको इसमें डाल लेना है एक चम्मच गेहूं का आटा, ठीक है। इसके बाद से आपको क्या करना है, आपको लेना है एक टमाटर। आपको बहुत आसानी से आपके किचन में मिल जाएगा। इस तरह से आपने टमाटर के दो पीस किए और आपको जो टमाटर का रस है वो इस पैक में डाल लेना है। ये मैं आपको नींबू की तरह निचोड़ के आप टमाटर का रस डाल लेंगे। टमाटर आपकी टैनिंग को ख़त्म करेगा, कालेपन को ख़त्म करेगा, रंग को निखारेगा, बहुत बढ़िया से आपके चेहरे के रंग को निखारेगा, कालेपन को ख़त्म करके ग्लो ऐसे करेगा आपका चेहरा कि आपने कोई बहुत महंगा कोई ऐसा ट्रीटमेंट कराया है जिससे कि आपका चेहरा बिल्कुल निखर गया है। उस तरह से घर पे ही फ्री में आपका चेहरा इस नुस्खे से निखरेगा। अब आपके पास है अगर तो आपको लेना है एलोवेरा जेल, या फिर घर का है पौधा तो उसका पल्प ले सकते हैं, पौधे वाला जेल है तो एलोवेरा, या फिर आपके पास दोनों ही नहीं है तो आप ये वाला पार्ट स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह थोड़ा शहद भी ले सकते हैं। शहद भी नहीं है तो आप क्या करें, थोड़ा सा कोई ऑयल डाल ले, जैसे कि आलमंड ऑयल है तो वो डाल ले, नारियल का तेल डाल ले, और इनमें से कोई तेल नहीं है आपके पास तो आप सरसों के तेल की आपको एक बूंद डालनी है, एक दो बूंद, समझ रहे हैं आप, थोड़ा सा आपने डालना है। और फिर आपको इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स। अगर ये आपको गाढ़ा लगता है तो आप इसको दही डाल के अच्छे से डाइल्यूट करेंगे, थोड़ा पतला कर लेंगे। इस तरह से मैंने थोड़ा दही ले लिया। अगर आपको लगता है पतला, गाढ़ा नहीं लगता, पतला लगता है, तो आप इसको गाढ़ा करने के लिए डाल लेना। क्या डालेंगे, गेहूं का आटा। ये है हमारा गेहूं का आटा, ठीक है। ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, ठीक पेस्ट बनाना है ताकि लगाने में भी आसानी रहे और आपके फेस पे अच्छे से इसके रिजल्ट आ सके। और ये हमारा बहुत ही अच्छा जादुई नुस्खा बनके हो गया है रेडी, बिल्कुल आपके चेहरे को निखारने के लिए तैयार है दोस्तों। तो जी पैक हमारा बनके रेडी है और ये आपको अप्लाई करना है कैसे हम आपको बताते हैं। ये हम क्योंकि दही इसमें भी मिलाया है, दही फेस पे भी लगाया, सेम इंग्रेडिएंट है, तो आप इस पैक को अपने फेस पे डायरेक्ट ही लगा पाएंगे बिना चेहरा धोए। ये हमने बढ़िया से पैक लगाया और इसको लगा के आपको बढ़िया से करना है मसाज। इस तरह से थोड़ा सा पैक हम अपने हाथ पे लेंगे, फिर आपको अपने फेस पे बहुत मन लगा के, बहुत मन करके आपको करना है मसाज। और ये मसाज आपको थोड़ा सा लंबा करना है। अभी आप पंद्रह मिनट के लिए अपने पूरे फेस पे अच्छे से करेंगे मसाज और पंद्रह मिनट बाद आपको नॉर्मल पानी से आपका चेहरा धोना है। साबुन फेस वॉश का यूज़ नहीं करना है, ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी ही आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा।
तो आपको इसके बाद एक चीज़ और भी लगानी है, वो मैं आपको बताऊंगी, अभी पहले ये कंप्लीट कर लेते हैं, वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये नुस्खा अप्लाई करने के बाद क्या है, जो आपके फेस पे गंदगी मैल जमा है ना, अगर आप इस तरह से अपने फेस पे बढ़िया से मसाज करेंगे ना तो सारी गंदगी मैल आपका निकल जाएगा और बिल्कुल निखरा हुआ फेस आपको मिलेगा। बढ़िया से ऐसे टाइट टाइट हाथ से भी मसाज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरह से। और ये ना क्या है, जैसे कि हम फेस जाते हैं ना पार्लर वगैरह, और जो हमारे फेस पे जो क्लीनिंग होती है हम कराते हैं, क्लीन अप कराते हैं, इस तरह से अगर आप घर पे क्लीन अप करते हैं इसको कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, ना आपके पैसे खर्च होते हैं और बिल्कुल आपका चेहरा चमक जाता है, निखर जाता है, वो भी बिना एक भी पैसा खर्च किए। मैं तो इसी तरीके से अपना चेहरा साफ़ करती हूँ और मुझे देख के मेरी इतनी जो बड़ी फैमिली है, नौ लाख प्लस सब्सक्राइबर्स है हमारे, वो भी लगाते हैं और उनको भी बहुत फ़ायदा मिलता है। कमेंट में मुझे बताते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपको मैं ये नहीं कह रही कि कभी पार्लर ही मत जाओ, जाओ वहाँ से भी कराओ, लेकिन कभी-कभी हमको घर पे भी अपने फेस पे घरेलू तरीकों चीज़ों से फेस पैक लगाना चाहिए ताकि स्किन को रिलैक्स मिल सके। सारा दिन हम लाइटों में रहते हैं, घर में लाइट जली रहती है, फ़ोन की लाइट हमारे फेस पे पड़ती है, पूरा दिन स्क्रॉल करते हैं। हमको कोई ना कोई जो है हफ्ते में दो तीन दफ़ा फेस पैक ज़रूर लगाने चाहिए अपने चेहरे पे, घरेलू वाले मैं बात कर रही हूँ। बाकी कोई आपकी जो और चीज़ें हैं वो भी आप कर सकते हैं जो आप पार्लर वार्लर से कराते हैं। तो बढ़िया से मैंने कर लिया है मसाज। अभी मैं इसको नॉर्मल पानी से धोऊंगी, फिर क्या लगाना है वो भी बताती हूँ। ओके, तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया है, किस तरह से एकदम चेहरा निखर गया, आप खुद देख सकते हो। सारा मैल गंदगी बिल्कुल निकल के चेहरा अंडे की तरह साफ होके आया है, हुआ है ना बिल्कुल क्लीन। अभी आपने क्या करना है, आपको अपना चेहरा पोंछ लेना है बढ़िया से, और इसके बाद आपको, क्योंकि हमने जो पैक लगाए हैं उनसे थोड़ी ड्राइनेस आ जाती है फेस पे, हम कुछ भी इस्तेमाल करते हैं है ना, तो हमें अपने फेस पे कुछ चिकना मॉइस्चर वाला लगाना चाहिए जिससे हमारे फेस की ड्राइनेस ख़त्म हो। क्योंकि बेशक से गर्मी हो चाहे सर्दी हो, आपकी स्किन कोई भी हो, आपको मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना आपकी स्किन और ज़्यादा आपकी स्किन को मॉइस्चर करने के लिए और भी ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करती है और स्किन बहुत चिपचिपी हो जाती है। तो आपको जो है आप गर्मियों में जेल बेस्ड वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं और सर्दियों में ज़्यादा <laughs> ऑयली वाला। और दिन में मैंने अभी यूज़ किया है ये फेशियल, तो मैं सनस्क्रीन लगा लूँगी। सनस्क्रीन ज़रूर लगाया करें, जो भी आपको पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। लगाया और फेस पे मसाज किया, बस रेडी। बिल्कुल आपका चेहरा क्लीन हो जाएगा इस घरेलू फेशियल से, जिस तरह से मेरा हो गया है। हो गया है ना, एकदम मज़ा आ गया यूज़ करके ये।
साफ हो गया। तो आपने वीडियो शेयर कर देना है जिनको भी ज़रूरत है मेरे इस घरेलू फेशियल की, आपकी वाइफ, सिस्टर, आपके हस्बैंड, आपकी फ्रेंड, आपकी मम्मी, आपकी बेटी, सबको शेयर करें ताकि सब घरेलू गेहूं के आटे के फेशियल का लुत्फ उठा सके। किचन में आप ज़्यादातर टाइम बिताते ही हैं, हर कोई हाउसवाइफ बिताती है, आटा भी वही होता है, थोड़ा फेस पे भी लगा लिया करो, ठीक है। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.